बच्चों, chandragupta Maurya पे क्वेश्चन न पूछे जाए ये हो ही नहीं सकता। बार बार इसमें क्वेश्चन आते हैं, इसलिए हमने आप लोगों के लिए chandragupta Maurya पे पूरे के पूरे क्वेश्चन बनाने की कोशिश की हूँ कि आपको chandragupta Maurya पे अलग से पढ़ने की ज़रूरत न पड़े। आप इसे एक बार ध्यान से, एक बार से दो बार ध्यान से देखिए और पढ़िए। उसके बाद ईयरफोन कान में लगा करके इसको सुनिए। ये 45 क्वेश्चन एक से दो बार में आपको याद हर हाल में हो जाएंगे। बच्चों, आप लोग यदि मेरे चैनल को देख रहे हैं तो इसे, इसका आए बेल आइकन दबाना न भूलें, इसे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें तो मुझे अच्छा लगेगा। कमेंट्स में बताएं कि क्या है। और मेरे टाइम में ये क्वेश्चन कभी-कभी घुमा करके आते थे तो आंसर हमें पता होता था मगर समझ में नहीं आता था कि हम इसे कौन सा आंसर लिखें, वह लिखें, गलत ना हो जाए, क्योंकि हिस्ट्री टोटली कंफ्यूजन पे है। अच्छा बच्चों, एक बात और है कि आप जैसे चीज़ों को समझें, इसको समझें। और बच्चों चलिए अब आगे के क्वेश्चंस देखते हैं। सेलुकस निकेटर का सिकंदर से क्या रिश्ता था? सेनापति और शासक का। सेलुकस सिकंदर का सेनापति था। सेकंड क्वेश्चन, जैन धर्म का मुकुटधारी मुनि कौन था? chandragupta Maurya जैन धर्म का मुकुटधारी मुनि फर्स्ट एंड लास्ट था। chandragupta Maurya प्रथम की महारानी हेलेना किसकी पुत्री थी? तो यूनानी शासक सेल्यूकस की पुत्री थी। प्रथम बृहद अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की? 321 ईसा पूर्व chandragupta Maurya ने की। सेलुकस निकेटर का राजदूत कौन था? तो उसका राजदूत था मेगस्थनीज। प्रथम अखिल भारतीय राज्यवंश किसे कहते हैं? तो प्रथम अखिल भारतीय राजवंश मौर्य वंश को कहते हैं। chandragupta Maurya की शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? तो chandragupta Maurya की शासन प्रणाली राजतंत्रात्मक थी। इसके पहले नंदों का। चाणक्य का बचपन का क्या नाम था? तो चाणक्य के बचपन का नाम था विष्णुगुप्त। मेगस्थनीज chandragupta के शासनकाल में कितने वर्ष तक रहा? तो वो चार वर्ष तक रहा।
chandragupta के पिता कौन थे? तो चंद्रवर्धन Morya और सूर्या गुप्ता दोनों ही नाम मिलते हैं। chandragupta का विशेष वर्णन किसकी किताब या ग्रंथ में मिलता है? तो वो है विशाख दत्त की किताब में मिलता है। सेल्यूकस ने chandragupta Maurya से हारने के बाद क्या किया? तो उसने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह chandragupta से करवा दिया। सेल्यूकस ने chandragupta को दहेज में कौन-कौन से प्रांत या राज्य दिए? तो दिया है काबुल, हेरात, कंधार और मरकान। chandragupta Maurya की विवाहिता दुर्धरा किसकी पुत्री थी? तो वो घनानंद की पुत्री थी, नंदवंश के शासक की। chandragupta Maurya का जन्म भारत के किस भूमि पर हुआ था? तो chandragupta का जन्म पाटलिपुत्र में हुआ था। कौटिल्य के अन्य दो नाम बताइए। तो कौटिल्य के अन्य दो नाम हैं विष्णुगुप्त और चाणक्य। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, chandragupta की मृत्यु का क्या कारण था या कैसे त्यागा? तो सलेखना विधि या उपवास या अन्न जल का त्याग करके, सलेखना विधि को ही कहते हैं। chandragupta के जैन गुरु कौन थे या किस जैन गुरु से दीक्षा ली? तो भद्रबाहु। chandragupta Maurya के विभाग अध्यक्ष किस नाम से जाने जाते थे? तो अमात्य के नाम से जाने जाते थे। उन्नीस नंबर, कौटिल्य chandragupta Maurya के दरबार में किस पद की शोभा बढ़ा रहे थे? तो वो प्रधानमंत्री के पद की शोभा बढ़ा रहे थे। chandragupta Maurya का साम्राज्य या प्रांत कितने भागों में विभक्त था? तो वो चार भागों में विभक्त था। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, chandragupta Maurya के दक्षिण विजय की जानकारी तमिल के किस ग्रंथ से मिलती है? तो वो है अहानानुरु और मुरनानुरु से मिलती है। कौटिल्य द्वारा लिखित ग्रंथ अर्थशास्त्र की विषय वस्तु क्या है? तो राजनीति शास्त्र है, उसमें राजनीति से रिलेटेड चीजें लिखी हुई हैं। संलेखना विधि से मृत्यु को प्राप्त करना किस धर्म की प्रथा है? तो वो जैन धर्म की प्रथा है। चौबीस नंबर, chandragupta Maurya ने अपने जीवन के अंतिम पहर कहाँ व्यतीत किए? श्रवण बेलगोला में उन्होंने अपनी मृत्यु को प्राप्त किया था। ब्रिसल का क्या अर्थ है? यह शब्द किसके संदर्भ में बोला गया है? ब्रिसल का अर्थ है क्षुद्रकुल और संदर्भ है chandragupta Maurya. chandragupta के पुत्रों का नाम बताइए। chandragupta के कितने पुत्र थे? Bindusar और जस्टिन, दो पुत्र थे chandragupta Maurya के।
Bindusar की माँ का नाम बताइए। तो Bindusar की माँ माँ का नाम था वो दुर्धरा। दुर्धरा Bindusar की मदर थी। जस्टिन किसका पुत्र था? तो जस्टिन हेलना और chandragupta Maurya का पुत्र था। पुत्र जस्टिन और यूनानियों ने chandragupta Maurya के लिए क्या नाम दिया? तो उन लोगों ने दिया सेंड्राकोटस। बृहद भारत का सबसे प्रथम राजवंश किसे कहा जाता है? तो सबसे प्रथम राजवंश मौर्य राजवंश को कहा जाता है। मौर्य समाज की प्रचलित मुद्रा का क्या नाम है? तो उसका नाम है पण। नाम के साथ बताइए कि chandragupta की कितनी रानियां थीं? तो उनकी तीन रानियां थीं, दुर्धरा, हेलना और चंद्र नंदिनी। chandragupta Maurya का जन्म किस बीसी में हुआ था? तो 345 ईसा पूर्व या बीसी में हुआ था, बिफोर क्राइस्ट बीसी का मतलब है। क्या आप जानते हैं कि chandragupta के ससुर का क्या-क्या नाम था? तो फर्स्ट था घनानंद और सेकंड था सेल्यूकस निकेटर। घनानंद दुर्धरा का फादर था। सेल्यूकस की पुत्री हेलेना का दूसरा नाम बताइए। तो कर्नेलिया था उसका दूसरा नाम, कर्नेलिया। chandragupta ने हेलेना से विवाह के उपरांत सेल्यूकस को क्या उपहार दिया? तो 500 हाथी गिफ्ट के तौर पे दिया था। chandragupta के पास भारतवर्ष की विशालतम सेना की संख्या कितनी थी? तो 6 लाख। chandragupta Maurya को अपने उत्तराधिकार के लिए किससे लड़ाई लड़नी पड़ी थी? तो वो घनानंद से लड़ाई लड़नी पड़ी थी राजगद्दी के लिए। श्रवणबेलगोला कहाँ स्थित है? तो मैसूर में चंद्रगिरी पर्वत पर स्थित है, कर्नाटका में। 305 बीसी में chandragupta Maurya का किसके साथ युद्ध हुआ था? तो वो हुआ था सेल्यूकस निकेटर के साथ, और उसी समय उनका विवाह भी हुआ हेलेना के साथ। इतिहासकार chandragupta Maurya को शासनकाल का समय क्या बताते हैं? तो 321 बीसी से दो सौ अंठानवे बीसी तक। सिक्कों का प्रचलन किसके शासनकाल में हुआ था? शुरू हुआ तो chandragupta Maurya के शासनकाल में शुरू हुआ था। chandragupta के माता का नाम बताओ। तो chandragupta की माता का नाम मूरा था। श्वेत सरोवर किसका अर्थ है? तो श्वेत सरोवर बेलगोला, जो अब श्रवण बेलगोला के नाम पे जाना जाता है, ये जैन तीर्थ, तीर्थ स्थान है। सिकंदर का दूसरा नाम और chandragupta में से कब लड़ाई हुई? अलेक्जेंडर था और इससे कोई लड़ाई नहीं हुई थी।